हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 1 exercise 1.2। बच्चे इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Exercise 1.2 के जो चार क्वेश्चन है ना, इन चार क्वेश्चन को क्या करेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, समझते हैं। What do you mean by digit sum. देखिए यहाँ क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है, digit sum. तो अगर कोई भी नंबर है, उस नंबर के डिजिट को अगर आप क्या कर दो, सम कर दो, प्लस कर दो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, digit sum बोलते हैं। तो इसका सबसे अच्छा डेफिनेशन यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप बोल सकते हो digit sum का। तो फर्स्ट का आंसर ये हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर ये हो जाएगा कि when you obtain a single digit, जब आपको क्या मिलता है, एक सिंगल डिजिट मिलता है after adding the different digit in a number. जब आप किसी एक नंबर के डिफरेंट डिफरेंट डिजिट को क्या करते हो, ऐड करते हो और आपको एक सिंगल डिजिट मिलता है ना, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, digit sum बोलते हैं। क्या बोलते हैं, digit sum बोलते हैं। सर समझ में नहीं आया, समझाता हूँ। क्वेश्चन नंबर टू जो है ना बच्चे, ये वही है। क्वेश्चन नंबर टू जो है ना बच्चे, देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि find the digit sum of the following number. देखिए बच्चे, तो क्वेश्चन को मैंने नोट डाउन कर दिया कॉपी में। देखिए कैसे निकालेंगे ना digit sum, बच्चे बहुत आसान है। तो लिखेंगे फिफ्टीन है पहला, तो लिखेंगे digit sum ऑफ फिफ्टीन, तो बोलोगे प्लस कर दो इसको, तो वन प्लस फाइव, प्लस करने पे कितना आ गया बच्चे, सिक्स आ गया। तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, digit sum, यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है digit sum ऑफ थर्टी एट, तो बोलोगे कि three plus eight, three plus eight करने से कितना आ गया बच्चे, इलेवन आ गया। कितना आ गया, इलेवन आ गया। अब फिर से इलेवन का निकालोगे ना digit sum, तो आ जाएगा ये वन प्लस वन, तो one plus one is equal to two हो गया। तो ये क्या हो गया बच्चे, आपका आंसर हो गया। बच्चे आप लोग ना इक्वल मत लगाइएगा, आप लोग बस एरो का साइन दीजिएगा। क्या चीज़, क्या चीज़ साइन दीजिएगा, बस एरो का साइन दीजिएगा। इक्वल टू लगाओगे तो भी कोई गलती नहीं है, तो भी कोई गलती नहीं है, लेकिन क्या करिएगा आप लोग एरो का साइन दीजिएगा। आपके बुक में एरो का साइन दिया हुआ है, ठीक है ना, इक्वल भी साइन दिया हुआ है, तो आप लोग दोनों का करके बना सकते हो। फिर यहाँ पर एटी एट है, तो यहाँ पर बोलोगे कि एट प्लस एट ये हो गया सिक्सटीन। फिर सिक्सटीन को फिर से करेंगे one plus six, that is one plus six seven, और ये क्या हो गया बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन में क्या है बच्चे, नाइन्टी नाइन है, तो नाइन प्लस नाइन ये हो गया एटीन, और वन प्लस एट ये हो गया बच्चे नाइन, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पर four one two, four plus one plus two, four plus two six और वन सेवन, और ये क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इक्वल टू भी दे सकते हो, एरो का साइन भी दे, दे, दे सकते हो। आगे है eight plus six plus seven, ये करोगे तो सेवन, सेवन ट्वेंटी वन आ जाएगा, ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन को फिर से करोगे तो two plus one that is three, और ये आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी टू है, तो fifty sorry four eight five two है, तो बोलोगे four plus eight plus five plus two, तो बोलोगे कि four plus eight, four plus two ten, fifteen, nineteen, तो यहाँ पर नाइनटीन आ गया। फिर नाइनटीन को करोगे तो वन प्लस नाइन, वन प्लस नाइन कितना होता है बच्चे, टेन होता है, टेन कर देंगे। फिर टेन का करोगे तो वन प्लस जीरो कितना आएगा, वन आएगा। बच्चे तब तक करना है जब तक कि आपको सिंगल डिजिट ना मिल जाए, सिंगल डिजिट ना मिल जाए, इसीलिए इसका डेफिनेशन में क्या था बच्चे, सिंगल डिजिट था, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए बच्चे, नेक्स्ट क्या है, nine nine eight seven five, तो यहाँ पर लिखेंगे nine plus eight plus seven plus five, तो बोलोगे कि एट एट जा sixteen, twenty four plus five twenty nine, twenty nine को फिर से करोगे तो two plus nine, two plus nine को फिर से करोगे तो इलेवन, इलेवन को फिर से करोगे तो one plus one, one plus one क्या होगा, टू, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है two four six zero one, तो two plus four plus six plus zero plus one, तो six plus four ten, twelve, thirteen, thirteen को फिर से करोगे तो one plus three, one plus three क्या आएगा बच्चे, फोर, और ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए four eight nine seven nine five six seven zero one ना, तो यहाँ पर four plus eight plus nine plus five plus six plus seven plus zero plus one, जब ऐसा करोगे तो थोड़ा सा एडिंग करते हैं तो देखिए ना, तो फोर प्लस सिक्स ये हो गया बच्चे ten, nine plus one twenty, twenty and eight twenty eight, twenty eight and five thirty three, thirty three and seven ये हो गया फोर्टी, क्या हो गया, फोर्टी हो गया। फोर्टी को फिर से करोगे तो फोर प्लस जीरो और फोर प्लस जीरो क्या होता है बच्चे, फोर होता है, और यही क्या आ जाएगा बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो I think आपको क्वेश्चन नंबर टू समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं question number third. Question number third क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल रहा है कि what should be added to the following number to make them divisible by nine, मतलब कि इन सभी नंबर में क्या ऐड कर दे कि वो नाइन से डिविजिबल हो जाए। तो बच्चे पहले तो एक कॉन्सेप्ट याद रखिए कि ना digit sum का एक कॉन्सेप्ट होता है कि ना, कॉन्सेप्ट ये है, या यहाँ पर देखिएगा कि a number whose digit sum is nine, एक ऐसा नंबर मतलब कि कोई भी नंबर जिसका digit sum करने पर कितना आता है, नाइन आता है, is completely divisible by nine, वो क्या होता है, नाइन से कंप्लीटली डिविजिबल होता है। मतलब कि अगर digit sum करने पर नाइन आ रहा है it means वो क्या है, नाइन से डिविजिबल है। Digit sum करने पर अगर वो नाइन आ रहा है it means वो क्या है, नाइन से डिविजिबल है। तो जै-, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं, देखिए ना क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट समझा रहा हूँ आप लोगों को। तो बच्चे देखिए पहला क्वेश्चन है टू फोर वन ना, तो बोलोगे ना कि digit sum of two four one, तो two plus four plus one, two plus four six, six plus one seven, तो सेवन आ गया। तो बच्चे देखिए digit sum करने पर अगर वो नाइन आता है ना तब वो क्या होता है, नाइन से डिविजल होता है। तो यहाँ पर तो सेवन आया है, तो, तो सेवन में हम लोग क्या ऐड कर दे, तो सेवन में हम लोग क्या ऐड कर देंगे कि नाइन आ जाएगा। तो बोलोगे सर टू ऐड कर देंगे, क्या ऐड कर देंगे, टू ऐड कर देंगे। तो बोलोगे कि यहाँ पर बोलोगे कि if we add two in two forty one then its digit sum will be nine, और जब नाइन है तो क्या होगा, which is divisible by nine. तो आप बोल सकते हो दस, दस the required, दस the required number is two, और यही क्या हो जाएगा बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या है, क्वेश्चन नंबर टू है बच्चे एट सिक्स वन, क्या है एट सिक्स वन, तो सेम ऐसे ही बोलेंगे इसके लिए भी। देखिए बच्चे तो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोला जा रहा है, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है एट सिक्स वन, तो बोलेंगे कि digit sum of eight six one, eight plus six plus one, तो eight plus six fourteen, fourteen plus one fifteen, fifteen का भी निकालेंगे तो one plus five, one plus five कितना था, सिक्स होता है। तो क्वेश्चन है कि सिक्स में हम लोग क्या ऐड कर देना कि नाइन आ जाए, तो बोलोगे सर सिक्स में थ्री ऐड कर दीजिए, तो बोलोगे यहाँ पर if we add three in eight six one then its digit sum will be nine which is, which is divisible by nine, thus the required number is three. तो आपका थ्री क्या हो जाएगा बच्चे, आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि फोर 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 वन, तो digit sum of four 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 one क्या हो जाएगा, तो four plus four plus four plus one, तो ये हो जाएगा four plus four twelve, four plus four eight, eight plus four twelve, twelve plus one thirteen, thirteen में वन ऐड करोगे, ओहो ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, तो ये थर्टीन हो जाएगा, तो वन प्लस थ्री, वन प्लस थ्री कितना होता है बच्चे, फोर होता है, कितना होता है, फोर होता है। तो फोर में, फोर में क्वेश्चन है कि फोर में हम लोग, फोर में हम लोग क्या ऐड करें ना कि नाइन आ जाए, तो बोलोगे सर फोर में ना फाइव ऐड कर दीजिए, तो बोलोगे कि इफ़ वी ऐड फाइव, अगर हम लोग फाइव ऐड करते हैं इसमें तो ये नंबर होगा डिविजिबल बाय नाइन, तो दस the required number is, दस the required number is five, five add किया तो फाइव आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बच्चे ये eight three five zero four, तो इसका digit sum निकालो, eight plus three plus five plus zero plus four, तो बोलोगे sir eight plus three eleven, eleven plus five sixteen, sixteen plus four twenty, फिर आप ट्वेंटी का निकालोगे तो ट्वेंटी का निकालोगे तो टू प्लस जीरो, तो टू प्लस जीरो कितना होता है बच्चे, टू होता है। तो बोलोगे कि टू में, टू में क्या ऐड कर देना कि वो नाइन हो जाए, तो बोलोगे सर टू में ना सेवन ऐड कर दो, टू में सेवन ऐड कर दो, तो बोलोगे कि if we add seven in this one, तो उसका digit sum क्या होगा, नाइन होगा, जो कि डिविजल होगा नाइन से, तो इसका आंसर क्या जाएगा बच्चे, सेवन हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर जो लास्ट क्वेश्चन है, write the usefulness of digit sum. Digit sum का क्या क्या उपयोग है, यूजफुलनेस क्या है। तो पहला बच्चे याद रखिए कि digit sum हेल्प करता है, digit sum हेल्प करता है checking the correction of a solution. किसी भी सॉल्यूशन के करेक्शन को चेक करने के लिए हम लोग digit sum का यूज़ करते हैं। तो जै-, जैसे फर्स्ट हो सकता है check for addition, addition, second हो सकता है चेक फॉर सब्ट्रैक्शन, थर्ड हो सकता है चेक फॉर मल्टीप्लिकेशन, और फोर्थ हो सकता है बच्चे चेक फॉर डिवीजन। तो यही कहा जाएगा बच्चे आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पर ये वीडियो क्या होता है बच्चे, ओवर होता है। आगे वीडियो में क्या होगा बच्चे, जो भी मैंने आज पढ़ाया है ना उसका आप लोगों को क्या होगा बच्चे, सॉल्यूशन प्रोवाइड होगा, ठीक है।
बच्चे, आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगता है और अगर आप लोगों को इससे कुछ समझ में आया है, आज कुछ सीखने को नया मिला है, तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.